Hello friends and welcome back to a new video. आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं कुछ materials जो कि बिगनर्स भी यूज़ कर सकते हैं, सीनियर्स भी यूज़ कर सकते हैं और करते हैं। जैसे कैमल्स के मास वो आर्टिस्ट ग्रेड के ऑयल कलर्स, स्केच बुक्स, क्लासमेट्स की या ब्रशेज जो होते हैं, तो आज हम रिव्यू करेंगे इसका। और फर्स्टली ये ए फाइव साइज़ की एक स्केच बुक लाया था मैं आउटडोर के लिए। आउटडोर करना होता है तो थोड़ा हैंडी रहता है ए फाइव साइज़ का स्केच बुक्स। और इसका जो प्राइस है वन फोर्टी जी एस एम है ये, फिफ्टी सीट्स, और इसका जो प्राइस है वो है fifty rupees, fifty pages, one forty G S M, A five size. और इसके टेक्सचर देख लो आप पेपर के कैसे हैं ये। और पेपर काफ़ी थिक है, मतलब इतना भी मतलब पतला नहीं है, काफ़ी बढ़िया है। वैसे आउटडोर के लिए लिया इसे मैंने, बाहर कभी लाइव करने जाना हो तो। तो एक ये हो गया और इसके अंदर फिफ्टी पेजेस हैं। एक ये हो गया और एक लिया है मैंने क्लासमेट का, दिखाता हूँ आपको। ये क्लासमेट का मैंने एक लिया है स्केच बुक, ये भी वन फोर्टी जी एस एम ही है, बट इसके अंदर थर्टी पेजेस हैं। एक बात मैंने नोटिस करी है कि जो बिगिनर्स होते हैं, जैसे मैं भी हूँ, बहुत सारे लोग होते हैं जो बिगिनर्स होते हैं, वो काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं materials में। वो काफ़ी वीडियोस देखते हैं, उसके बाद भी डिसाइड नहीं कर पाते कि हमें लेना क्या है, क्योंकि चीज़ें इतनी सारी हैं। थोड़ा cheap और बेस्ट प्रोडक्ट ढूंढना थोड़ा मुश्किल होता है। और ये मैंने फ़र्स्ट पेपर में प्राइम करके एक स्केचेस बनाए हैं, मैं दिखाता हूँ आपको क्लोजली कैसा लगता है अगर आप इसके प्राइम करके टेक्सचर देखें तो। तो मैं इसको दिखाता हूँ थोड़ा क्लोज करके। अब इसके टेक्सचर्स को देखो ध्यान से और पेंसिल के स्ट्रोक्स को देखो कैसे पड़ रहे हैं इस पर, अगर आप विदाउट ब्लेंड करते हैं तो। और इसके ऊपर मैंने प्राइम कर रखा है by gesso for oil painting, क्योंकि 150 जीएसएम तक में आप oil painting आराम से कर सकते हो। और इसका जो प्राइस है वो सिक्सटी रुपीज़ है। मैं बता रहा हूँ जिस शॉप्स पे लाया लाया हूँ ये सारी चीज़ें, वो काफ़ी cheap आपको प्रोवाइड करते हैं, डिस्काउंट्स काफ़ी अच्छा मिलता है वहाँ पे लगभग हर प्रोडक्ट पे, तो इसलिए मैं वहाँ जाता हूँ। और ये ब्रश जो है वो आपको ये महंगा लग रहा होगा नीचे से ऊपर देखने में, बट ये इतना कॉस्टली नहीं है जितना आप लोग समझते हो कि ब्रशेस आते हैं। आ, इसके जो ब्रिस्टल्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं as compare to expensive brushes, बहुत अच्छे हैं उस हिसाब से तो इसके ब्रशेस, ब्रिस्टल्स सॉरी। और जो इसका हैंडल है, और ये कंपनी है, ये लूज़ में लिया था मैंने इन थर्टी रुपीज़, तीस रुपये का ब्रश है ये, चार नंबर का फ्लैट ब्रश। तो <clears throat> इसको लूज़ में लिया था मैंने, इसका सेट नहीं है मेरे पास। मेरे पास फील बर्ड का सेट है, राउंड का सेट है, बट मेरे पास फ्लैट का सेट नहीं है, तो मैंने फ्लैट के अलग से लिए हैं। और ये एक ब्रश मैंने लिया है फ्लैट का आ, तीन नंबर का।
इसके ब्रस्टल थोड़े हार्ड हैं, बट ये मैं, मैं ब्रशेस के लिए कोई ऐसा ब्रांड मैटर नहीं करता, बस ब्रिस्टल अच्छे होने चाहिए बट और आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। और ये टेन रुपीज़ का ब्रश है जो मैंने अभी पकड़ा हुआ है, तो डजेंट मैटर कि ब्रांड कोई मैटर नहीं करता इसमें।
और जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करने वाली चीज़ होती है वो है ये ऑयल पेंट tubes जो लूज़ में हम ख़रीदते हैं। और ये मुझे पर ट्यूब फोर्टी एम एल, ये फोर्टी एम एल है नीचे और वो थर्टी वन ट्वेंटी एम एल है सॉरी। और ये मुझे पाँच ट्यूब जो मैंने एक अलग कर दी, उसको हटा के पाँच ट्यूब मुझे एक सौ पैंतीस पर ट्यूब पड़ी है, ये फाइव ट्यूब्स। और वो एक ट्यूब मैंने अलग क्यों करी वो मैं बताता हूँ आपको। वो एक ट्यूब वन नाइन्टी की है, एक सौ नब्बे रुपये की, कैडमियम रेड, क्योंकि इसका पिगमेंट जो होता है वो काफ़ी रेयर है, इसलिए ये जो है इतना एक्सपेंसिव मिलता है मार्केट में। बहुत रेयर अवेलेबल होते हैं इसके पिगमेंट कैडमियम कैडमियम कलर्स के, इसलिए एक्सपेंसिव ज़्यादा होते हैं। और ये मैंने 120 एम एल का वाइट टाइटेनियम वाइट लिया है। इसको 120 लेने का रीज़न ये होता है कि आपका ना जो टाइटेनियम वाइट होता है या आप कोई सा भी वाइट जो लेते हैं वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है आपका वाइट, और कलर्स के अकॉर्डिंग आपका वाइट ज़्यादा यूज़ होता है, इसलिए जो है वाइट की मैंने बड़ी वाली ट्यूब ली है। और ये फोर हंड्रेड रुपीज़ इसमें लिखा है, बट ये जो एक्चुअल प्राइस में मिला है मेरे को वो है three hundred rupees one twenty M L. तो ये देख लो आप कितना सही डिस्काउंट देते हैं ये लोग। अगर आपको चाहिए तो मैं लिंक में दे दूंगा एड्रेस उनका, आप जाके ले सकते हैं। आ, जिनको पता होगा नई सड़क में, वो अब नई सड़क में नहीं रहे, अब वो कहीं और उनका शॉप है, मैं बता दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में। एंड ये मैंने बता देता हूँ कौन कौन से कलर लिए हैं। अल्ट्रा मैरिन ब्लू है, pure ultramarine, pure black, ivory black, ivory black sorry, yellow ochre, dull yellow होता है ये, रो अंबर, ये एक आपका डल ग्रीन होता है, ग्रीन टाइप का होता है ये, Indian red and cadmium red, bright red है ये, बहुत ज़्यादा मतलब वाइब्रेंट कलर है ये। तो ये कुछ कलर्स लिए हैं और इसमें से बहुत सारे कलर आपको अवेलेबल नहीं होंगे बॉक्स में, ये आपको अलग से लेने पड़ते हैं जब आपका बॉक्स ख़त्म हो जाएगा, तो वो आप अपने हिसाब से ही लें, जिस कलर्स को आपको यूज़ करना है उसी के हिसाब से आप ट्यूब्स लें।
एंड अगर वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो प्लीज़ शेयर करें अपने फ्रेंड फैमिली art lovers के साथ, सब्सक्राइब करें चैनल को ऐसी वीडियो देखने के लिए। So thank you so much for watching guys, thank you.